जय हिंद साथियों, देखिएगा आईटीबीपी के अंदर वैकेंसी आई है और ये वैकेंसी कितने पदों पर है, कब से इसके फॉर्म चालू होंगे, क्या इसका प्रोसेस रहने वाला है, एग्जाम में क्या रहने वाला है, ये स्किल टेस्ट में क्या रहेगा, वो सारी चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए आईटीबीपी का ये रिक्रूटमेंट भर्ती है और यहाँ पर आप देखेंगे तो ओवरऑल यहाँ पर आपको समझ में आएगा कि टोटल वैकेंसी कितना है बताओ, 545 है। और यहाँ पर देख सकते हैं अनरिजर्व यानी जनरल के लिए 209 है, एससी के लिए 77, एसटी के लिए 40 एंड ओबीसी के लिए एक सौ चौंसठ, ईडब्ल्यूएस के लिए 55 वैकेंसी, मतलब टोटल 545 वैकेंसी है। और ये किस चीज़ के लिए, देखो कांस्टेबल ड्राइवर की वैकेंसी है, ठीक है। आगे आप जान सकते हैं कि 10 परसेंटेज टोटल वैकेंसी का रिजर्व होता है एक्स सर्विसमैन के लिए, सब लोग जानते हैं। आगे आप देखेंगे और समझेंगे कि आई वो आईटीबीपी के पास में राइट होता है भर्ती को किस तरीके से संचालित करना होता है। इसका जब आप ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे तो सौ रुपये का फ़ीस यहाँ पर ले लिया जाएगा। अगर आप एक सर्विसमैन हैं या फिर आप एससी या फिर एसटी से बिलोंग करते हैं तो आपके यहाँ फ़ीस जो सौ रुपये का देना होता है वो आप नहीं देंगे। आगे आप देखेंगे कि कांस्टेबल ड्राइवर के लिए आपका जो उम्र है वो 21 से 27 होना चाहिए और अगर आपने दसवीं कर रखा है और valid having heavy vehicle driving licence है तो आप इसके लिए एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अच्छा, कब से कब तक रहेगा वो मैं आपको अभी बताता हूँ और इसका प्रोसेस जान लीजिएगा। आपको मैं बता दूँ, सबसे पहले इसमें फिजिकल होने वाला है और फिजिकल के बाद में आपका रिटन पेपर होगा, टेस्ट होगा। इसके बाद में आपके डॉक्यूमेंट का जो है वो टेस्ट चेक होंगे। इसके बाद में आपका स्किल टेस्ट होगा, ये आप देख सकते हैं स्किल टेस्ट होगा। उसके बाद में आपका मेडिकल होगा और मेडिकल में अनफिट होते हैं तो आपको री मेडिकल दे दिया जाएगा। ये एक प्रोसेस है। आप आगे आप देख लीजिएगा कि और मेडिकल की पूरी गाइडलाइंस यहाँ पर आपको जियो दे रखा है, वह पढ़ लेना। इसका जो ऑनलाइन फॉर्म होगा वो देख सकते हैं कि आठ दस से चालू हो जाएगा, कब से कब तक चलेगा देख लीजिएगा। आठ दस दो हज़ार चौबीस यानी अगले महीने से ये चालू रहेगा और छः ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आप इसका फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरा पूरा I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। तो आईटीबीपी का एक, एक गुड न्यूज़ है, सभी स्टूडेंट तक इस वीडियो को जो है ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और अगर आप नए हैं तो मेक श्योर इस चैनल को सब्सक्राइब आपने कर रखा होगा, नहीं किया हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपके मन में अन्य किसी भर्ती से संबंधित कोई भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।